नमस्कार दोस्तों जूचू के हैं दानिक स्टेट समाचार से और अभी तब की जो बड़ी खबर है ये खोड़ी लाके से आ रही है वैसे तो हम आपको बता दे कि एसाई की बर्थी को लेकर काफी बच्चे जो थे वो परदर्शन पे थे और उसके बाद CBI को जांच दी गई उस जांच के दौरान काफी जवों पे रेड्स जो है वो पड़ी और उसी को लेकर आज देखा गया लगा तार पिछले दिनों में भी आपने देखा होगा कि प्षमीर से काफी बच्चे जो थे वो धरने परदर्शन पे आगए और एक ही डिमांड कर रहे थे कि लोगों का उनका प्रदर्शन पे बाटरी थे उनका बच्चों का यही कहना था कि इसकी लिस्ट जो है वो निकाले जाए इसे स्क्रैब नहीं किया जाए लेकिन बच्च तो बच्चों को फ्यूचर को बर्बाद करने के पिछ जिन लोगों का हाथ है उनके उपर सक्त कारवाई जो है वह की जानी चाहिए और आज से हम आपको बता देए जो ब्रेकिंग खवर न्यूज्स जो हमारे सुत्रों के हावाले से हम तक पहुंच रही है आज सुबा से ही CBI ने अपनी RAIDS का जो कारवाई है वो उसको फिर से जोरो शोरो से शुरू कर दिया है खोड के इलाके से आज सुबा से ही जो है वो RAIDS जो है वो पड़ रही है अभी तक दो लोगों के घरों में जो RAID है वो पड़ चुकी है हम आपको बता दे एक जो हमारे पास सुत्रों के हवाले से ख़बर आ रही है यह है नरायना से और दूसरा है चोद्रे वाला से नरायना से जिस व्यक्ति के घर में जो RAIDS पड़ी है उनका नाम है जगदीश वो एक टीचर है और अपर नरायना के रहने वाले है सरम्याल इलाक गाड है यह चोद्रे आला के रहने वाले हैं जिनने अभी तक जो हमारे पास ख़बर पहुंच रही है वह यही है कि दो लोग खोड के दो इलाकों इलाके से दो लोगों के घरों में जो है यह CBI ने RAID जो है वो करना शुरू कर दी है आने वाली स्थिति में आज शाहिद औ लिख किये हैं उन पर कड़ी सी कड़ी जो कारवाई है वो अब शुरू होने को जा रही है हम शुक्रिया करते हैं LG साहब का जिनोंने एक टीम जो है वो बना रही है और SI के साथ साथ अब बारी है फाइनेंस अकाउंटेंट के बच्चों की जो एस्परेंस काफी देर से धर जो गाड़ है चोद्रियाना के रहने वाले और दूसरे जग्दीश जो टीचर है और अपन नरायना के रहने वाले हैं अभी तक इनी दो गरों में रेट पढ़ी है आगे आज रेट जो है वो पढ़ रही है और जानकारी हम आपको देते रहेंगे कि और कितनी जगों में ज उक्राण के साथ ग्राविया कह जो है